अज हम बनाने जा रहे हैं वेज स्प्रिंग रोल की रेसिपी। इसे बनाना बहुत आसान है और बहुत कम इंग्रेडियेंट इसमें लगते हैं। तो आईए बनाते हैं वेज स्प्रिंग रोल। आज हम बनाने जा रहे हैं spring roll sheets या spring roll wrappers, जिससे बनाने के लिए हमने ये एक cup मैदा लिया है, all purpose flour, इसमें हम ये half teaspoon नमक डालेंगे, नमक कोच्छे से mix कर लेंगे और इसे, हमने पाने लिया है, जितना लगेगा उतना यूज करेंगे, इसका हम आता लगाएंगे डो लगाएंगे, ये देखेए friends, हमने ये आता लगा लिया है, अब इसके उपर हम ये कपड़ा डालके 15 मिनिट के लिए इसे रेज देंगे, डोग को रुक के 15 मिनिट हो चुके है, ये हम निकाल लेते हैं, अब फुरसा आते को हम अच्छे से गूम लेते हैं, इसके हम अब इस बोले निकाल लेते हैं, और इस तरह से हम ये गूले को अच्छे से बेल लेते हैं, अब इस तरह से बेल लेते हूं, और फिर मैं आगे का प्रोसेस आपको दिखाती हूं, यह हमने इस साइस की चार पास पूरिया बेल ली हैं, अभी मैं आपको आगे का प्रोसेस दिखाती हूं, इसको हमें थोड़ा सा ओईल लगाना है, अब हाथ से भी लगा सकते हो, अभी इसके ऊपर हम यह तोड़ा सा आठा स्प्रिंकल करेंगे, और इसके ऊपर दूजरा शेट रखेंगे, इसको हम वापी से से सेम प्रोसेजर रिपीट करेंगे, इसको हम कोईल लगाएंगे, इसके ऊपर हम यह मैदा डालेंगे, यह मैं चार पाच पूरिया मैंने बेल ली है, सब को मैं ऐसा करूंगी, मैं बाद्ट पूरिया मैं डालेंगे, को ज़ाएंगे हैं, यह मैं तर हम वावीजरा है, अभरिया करेंगे, यह मैं बाद़ा हैं, आठा अच्छे से डाल लेना है उसके उपर और ये इसके उपर में लास वाला रखती है अभी हम इसको बे लेंगे थोड़ा सा अठा डालके आठा में नीचे भी डाल लेते हूँ जितना बड़ा कर सकते हो इतना बड़ा हम इसे करेंगे हमारे शीट्स पतले हो हमने इसे मीचे प्लाटफर्म पर डालके अच्छे से रूल कर लिया है अभी हम इसे तबे पर डालेंगे अब इसके उपर हम भी शीट्स डालेंगे और इसे वन साइड से 10-15 सेकंड के लिए हम रखेंगे फिक पल्टेंगे हम इसे प्लाट प्लाट इसे रूल से भालेंगे प्ल्टेंगे लिए वन से कंड तूसर शीट्स एला हम इसे से के इसे तबेगे फिर हम इसे निटका रेएंगी, इसे थोड़ा थंड़ा होने देना है और फिर हम इसके sheets अलब करेंगे, यह थोड़ा यह सब कच्छा है, मैं इसलिए इसे पलट रही हूँ, मैं ग्यास का flame आफ कर देती हूँ और इसे थंड़ा होने देती हूँ यह देखें फ्रेज्स, अलग अलग कर लिए गे यह देखें मैं आपको दिखाते हुँँ इस कितने अच्छे बनाहें यह देखे, आप देख सकते हो शीर्स कीतने अच्छे बने है जो मैं सब इस सीडस निकाल लेती हुँ ठिगन माखल नची जड़ी जब हाट एंप आपने पद्लाम एंप पैमा रेशीग वाटी है soup इंप अ एंप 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 आपकाल एंप एंपस नची करदाई इंप क्क छोगे ब talk पकंवे नची जग वाटन इस तरह से हमारे सभी शीर्स बन चुके हैं अभी हम स्क्रिंग रूल बनाएंगे तो आईए बनाते हैं वे स्क्रिंग रूल इसके लिए हमें जो इंग्रीडियेंट लगेगी वो है इसे ममें चीजर्क लिया है लिक स्क्रिंग रिया रूल इसे लंबे सब्सक्रिंग रिया है चीजर्स लिए misma स्क्रिंग रिया हैं यूजered यह रिया है 6 सब थी ष्पुन नमक स्वाधनुसर सायगये अरेस क सब से लंक रहें और सक रिल हे he subject इसके साथ में 20 बार इसकी साथ कर लिए rocky स普 आए इसके सब्सोंण और हम शेजवान चटनी यूज़ करेंगे, दो टेबल स्पून, ये जीन मोटो है, ये भी हम टेस्ट के लिए डालेंगे, क्योंकि हम रेस्टोरांट स्टाई बनाने जा रहे हैं, ये आपको पसंद है तो ड़ा दिये, नहीं तो इसे स्किप कीजिए, तो आई ये बनाते हैं, रेस्प्रेइंग रोड, तो रही में हमने एक टेबल स्पून ओईल डाल दिया है, इसमें हम ये गिंजर गार्लिक और हरीमेज जालते है, इस रेसेपी में हमें ओईल बहुत कम डालना है, क्योंकि हमें इसे आगे, शीट्स में स्टफ करके रोल करके प्राय करना है, और सब्धी सब्जियों का हमें प्रण्च रखना है, इसलिए इसे ज्यादा पक्काना भी नहीं है, अब हम इसे बून दिया है, अभी हम ये प्याज इसमें आड़ करेंगे, अभी हम सिम्ला मिर्चे आड़ करते हैं, सब्धी सब्जियों का प्रण्च हमें रखना है, इसलिए हम इसे ज्यादा नहीं बुनेंगे, ये गाजर भी हम इसमें आड़ कर देंगे, प्रसाप में ही, ये हाफ टी स्पून हम नमग डालेंगे, और 1 पूर टी स्पून हम ब्लैटेपर पाउर डालेंगे, इसमें हम ये कैबे जाड़ कर लेंगे, आपको पसन है तो आप इसमें नूगल्स भी डाल सकते हो, इसमें हम ये एक चम्मच रड़िटी स्पून डालेंगे, एक चम्मच ग्रीन चिवी सॉस डालेंगे, और एक ही चम्मच हम सोय सॉस डालेंगे, सब सॉस डालने के बाद हमें से फूरा सा मिक्स कर लेंगे, और लास में हम इसमें दो चम्मच शेजवान चटनी डालेंगे, ये चटनी डालने से इस प्रिंग रोल का टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है, ग्यास का फ्लेम हम बड़ा ही रखेंगे, कि सब जीव का पानी नहीं चुपना चाहिए, और वो ज्यादा पक्री भी नहीं चुपने, ये हम थोड़ा सा इसमें अजीनों में तो डाल लेंगे, अभी मैं गैस का फ्लेम आफ कर लेती हूँ और इसे ठंडा होने देती हूँ, ये देखे फ्रेंड्स अभी ये उमारे शीट है, इसके उपर ये सबजे हम डाल देते हैं, सबजे आपको ये चाहिए, उखिया आप दा दिये, मैरे शीट्स पड़े हैं, इसलिए मैं थोड़ी ज्यादा सब्लिस्ट्रे डाल देंगे, देखें, अभी हम साइड से इसे, इसे फोल्ड कर र dönेते हूं, और ये भी साइड में इसे उपर ले रшие लेते हूं, जौने लूने उपर रे लेंगी, इसके और फिर को बाहता हैं डाल करम है, आपको हम देखेंगे. तो भी के लूम करेंगे, फ्र्रेंग्स से इसे चिप कर लेंगे. यह हमने मैदे किसलडी बना ली है इससे हम इसे चिपका रहे है ताकि जब हम ठाय करें को यह निकले ले इस तरह से हम सभी रोल बना ले यह देखे फ्रेंड हम यह दूसरा स्प्रिंग रोल बढ़ते हैं इसमें हमने सब्जी रां ली इतने आपको चाइए उतने आप आली जिस साइस क्या पिशी है इसके हिसाब से आप कम ज़्यादा करते हैं अभी मैंसे इस दरी लगा लेती में इस साइब से खूल कर लेंगे फिर इस साइब से खूल कर लेंगे वह रुम्हाद से खूल करने के बाद हम इसे अच्छे सिर्ट यह दिख लेए जिए लास्ट करने कि यह दो एका को बांक एक जाल प्सकर है कि वह से में में साल में कि स्रइब ऑर जारल कीि कि यह छीक्त प्रेंगी अब इसमें हम ये spring roll डाल लेते हैं, एट ए टाइम हम दो ही डालेंगे, एक साड़ी से हम कलर आने देंगे, फिर इसे पलटेंगे, दुसरी साड़ी को हम बलत लेते हैं, जो देखे हैं, हमारे spring roll को तिक नाच का कलर आया है, अब हम इनी निकाल लेते हैं, अब हमारे spring roll को कितना अचा कलर आया है, इसी कर से आमने साड़ी spring roll ताय कर लेते हैं, अभी मैं इसे प्लेट में निकाल लेती हूँ, प्रेंट्स, यह देखे हैं, आप इसका आवाज सुन सकते हो, हमारे spring roll कितने crunchy बने हैं, आप यह इसे spring roll घर पे बना सकते हो, अगर मेरी recipe आपको पसनाती है, तो प्रेज़े से like कीजिए, अपने friends के साथ share कीजिए, और मेरे चानल को subscribe कीजिए, और हाँ, bell icon दबाना मत भूलिए, उससे मेरी recipe आपको सबसे पहले देखने को मिलेगी, तो फिर मिलते हैं, किसी नए और test recipe के साथ, तब तक के लिए good bye and thank you,